नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel JARDHARI classes में। दोस्तों, uttarakhand gk previous year MCQ series का आज हम यहाँ पे ला रखे हैं पार्ट नंबर नाइन। एट पार्ट यहाँ पे कंप्लीट हो चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप उन सभी वीडियोस को देख सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो भी शुरू करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 241, महाभारत काल में कुणिंद नरेश किस नाम से जाने जाते थे? तो महाभारत काल में जो कुणिंद नरेश है वो जाने जाते थे द्विज श्रेष्ठ के नाम से। तो 241 का राइट आंसर है option C. Question number 242 है, उत्तराखंड में प्रमुख शब्द ढाकर संबंधित है। तो जो ढाकर संबंधित है ये शब्द, ये शब्द है व्यापार यात्रा से संबंधित। 242 का राइट आंसर भी क्या हो जाएगा? Option C. Question number 243 है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक बैरिस्टर मुकुंदीलाल द्वारा लिखित नहीं है? तो यहाँ पे आप ऑप्शन देख सकते हैं। तो 243 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, गढ़वाल चित्रशैली एक सर्वेक्षण जो है ये पुस्तक जो है बैरिस्टर मुकुंदीलाल द्वारा लिखित नहीं है। बाकी गढ़वाल पेंटिंग्स हो गया, सम नोट्स ऑन मोलाराम हो गया और गढ़वाल स्कूल ऑफ पेंटिंग्स, ये सभी पुस्तक लिखी है बैरिस्टर मुकुंदीलाल ने। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ई। नेक्स्ट क्वेश्चन है 244 है, गाजियाबाद, मेरठ, हरिद्वार, ऋषिकेश, बद्रीनाथ और माणा राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या है। तो ये है यहाँ पे 244 का करेक्ट आंसर है option A, N H fifty eight. Question number 245 है, विश्व प्रसिद्ध Jim Corbett national park Uttarakhand के किस जनपद समूह में स्थित है? तो ये स्थित है Jim Corbett national park Nainital एवं पौड़ी गढ़वाल में। तो 245 का करेक्ट आंसर भी है option C. Question number 246 है, बुरांश का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो बुरांश का वैज्ञानिक नाम है रोडोडेंड्रॉन और बेरियम। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर 246 का। दोस्तों, अगर आपको JARDHARI CLASSES के कोई भी नोट्स लेने हैं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां से आप JARDHARI CLASSES के कोई भी नोट्स ले सकते हैं और साथ ही JARDHARI CLASSES की कोई भी ई बुक आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 247 है, 2011 जनगणना के अनुसार उत्तराखंड राज्य की कुल जनसंख्या कितनी थी? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर 2 राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 247। तो उत्तराखंड की जनसंख्या थी यहाँ पे कुल एक करोड़ एक लाख सोलह हजार सात सौ बावन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड में महिला साक्षरता की दर क्या है? तो यहाँ पे 70.7% है उत्तराखंड में महिला साक्षरता की दर। तो 248 का राइट आंसर है ऑप्शन बी।
क्वेश्चन नंबर 249 है, गंगाराम एवं खीमादेव की स्मृति में प्रत्येक वर्ष खुमाण में शहीद दिवस मनाया जाता है। तो ये शहीद दिवस मनाया जाता है 5 सितंबर को। 249 का राइट आंसर भी है option B. Question number 250 है, उत्तराखंड में निम्नलिखित में कौन स्वतंत्रता संग्रामी सेनानी थे? तो यहाँ पे ऑप्शन डी है 250 का राइट आंसर, क्योंकि कालू मेहरा हो गया, जयानंद भारती, यहाँ पे ये तीनों क्या है, स्वतंत्रता संग्रामी सेनानी थे, तो इसलिए उपरोक्त सभी हो जाएगा 250 का करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर 251 है, उत्तराखंड राज्य के प्रथम राज्यपाल थे, तो ये थे सुरजीत सिंह बरनाला। 251 का राइट आंसर है ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंवार शासन में उल्लेखित गढ़ राजवंश काव्य के अनुसार निम्न में से कौन सा पद मंत्रिमंडल में शामिल नहीं था? तो यहाँ पे मंत्रिमंडल में शामिल नहीं था सदर पद। तो 252 का राइट आंसर है यहाँ पे option D. Question number 253 है, Indian medicine pharmaceutical corporation limited यानी कि I M P C L स्थित है। तो यहाँ पे 253 का राइट आंसर है, ये स्थित है अल्मोड़ा के मोहान में। ठीक है, 253 का करेक्ट आंसर है option B. Question number 254 है, निम्नलिखित स्थानों में से तुमड़िया डैम किसके निकट स्थित है? तो ये स्थित है यहाँ पर काशीपुर के निकट तुमड़िया डैम। 254 का करेक्ट आंसर है option D. Question number 255 है, सही युग्म है। तो यहाँ पे सही युग्म चुनना है, तो 255 का राइट आंसर है ऑप्शन डी, क्योंकि जो बिरथी प्रपात है ये स्थित है आपके पिथौरागढ़ जिले में। क्वेश्चन नंबर 256 है, हुड़का है एक, तो जो हुड़का है एक लोक वाद्य यंत्र है। तो 256 का करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए। 257 है, उत्तराखंड में डोला पालकी आंदोलन के प्रणेता थे, तो ये थे यहाँ पे जयानंद भारती। 257 का राइट आंसर है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे 258, नानकमत्ता गुरुद्वारा स्थित है, तो ये जो गुरुद्वारा है ये स्थित है उधम सिंह नगर जिले में। 258 का करेक्ट आंसर है option D. Question number 259 है, बिनसर वन्यजीव विहार की स्थापना की गई थी, तो किस वर्ष बिनसर वन्यजीव विहार की स्थापना हुई थी? तो 259 का करेक्ट आंसर है ये हुई थी वर्ष 1988 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 260 है, किन शासकों के शासनकाल में आदि शंकराचार्य का उत्तराखंड आगमन हुआ? तो 260 का राइट आंसर है ऑप्शन सी कार्तिकेयपुर।
यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दो सौ इकसठ है, सयाना एवं खुमरी व्यवस्था किस जनजाति में प्रचलित है? तो ये जो व्यवस्था है ये जौनसारी जनजाति में काफ़ी प्रसिद्ध है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर दो सौ बासठ है, जागेश्वर मंदिर समूह स्थित है। तो जो जागेश्वर मंदिर समूह है वो स्थित है अल्मोड़ा जिले में। क्वेश्चन नंबर दो सौ तिरसठ है, उत्तराखंड की प्रथम आधिकारिक भाषा कौन है? तो वो है हिंदी और द्वितीय भाषा है संस्कृत। तो 263 का राइट आंसर है option C. Question number 264 है, प्रेम सभा की स्थापना किसने की थी? तो ये स्थापना की थी गोविंद बल्लभ पंत ने। 264 का करेक्ट आंसर है option A. Question number 265 है, नल दमयंती ताल किस जनपद में स्थित है? तो जो ये ताल है ये स्थित है आपके नैनीताल जनपद में। 265 का करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध यमुनोत्री और गंगोत्री मंदिर किस जनपद में स्थित है? तो ये दोनों मंदिर स्थित है आपके उत्तरकाशी जिले में। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा 266 का। क्वेश्चन नंबर 267 है, कुमाऊं मंडल में कितने जिले हैं? तो कुमाऊं मंडल में कुल टोटल हैं छः जिले। ऑप्शन सी है 267 का right answer. Question number 268 है, यहाँ पर टोकरियानी हिमनद स्थित है। तो जो ये हिमनद है ये स्थित है 268 का राइट आंसर है भागीरथी बेसिन में स्थित है ये हिमनद। क्वेश्चन नंबर 269 है, निम्नलिखित में से किस टिहरी नरेश ने पृथक उत्तराखंड राज्य के लिए आंदोलन छेड़ा था? तो ये छेड़ा था मानवेंद्र शाह ने। 269 का राइट आंसर है ऑप्शन ए। और आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, उत्तराखंड में निम्नलिखित में से कौन सा नगर ताम्र नगरी के रूप में जाना जाता है? तो अल्मोड़ा जो है, अल्मोड़ा जिला जो है ये ताम्र नगरी के रूप में जाना जाता है। 270 का राइट आंसर है ऑप्शन बी। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आती है। तो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।